इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप 5 साउंड बार्स के बारे में जिनकी प्राइज रेंज है अंडर 10,000 रुपीज लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए नाव विडाउट वेस्टिंग अनी टाइम लेट्स गेर स्टाटेड नमबर 5 पे है मी साउंड बार 8 मी साउंड बार 8 का प्राइज है सिरफ 5,000 रुपे इसमें हमें 8 साउंड ड्राइवर्स का एक्सपीरियंस देखने को मिलेगा जो कि टीवी देखने के एक्सपीरियंस को और भी बहतर बना देता है फिर चाहे हम म्यूजिक सुनें, गेम्स खेलें या फिर मूवीज देखें सभी चीजों के लिए ये साउंड बार ओवरॉल काफी अच्छी रहेगी बात करें इसके connectivity options की, तो इसमें हमें सभी connectivity options देखने को मिलेंगे जैसा के line in, aux, bluetooth, optical, s, pdf, etc. इन सभी connectivity options की मदद से आप नए या फिर पुराने किसी भी TV को इस soundbar से connect कर पाएंगे प्राइस के हिसाब से इसकी base quality भी काफी अच्छी है अब जानते हैं soundbar number 4 के बारे में, जो की है JBL bar 2.0 JBL bar 2.0 का price है 7,000 रुपीज और इसकी output है 30 watts की surround sound system के साथ इसमें भी हमें connectivity के सभी options दिये गए हैं जैसा के HDMI, video output, audio inputs, analog, optical, bluetooth, etc. और तो और ये soundbar TV के remote के साथ भी work करती है So you can also use this soundbar with your TV remote Now let's move toward the next soundbar जो की है creative stage 160 watts की bluetooth soundbar इसका price है 8,000 रुपे इसमें हमें 160 watts के output देखने को मिलेगी जो की हमारी list के सभी soundbar से सबसे जारा output है वहीं बात कीजाए इसके connectivity options की तो इसमें हमें wireless bluetooth 3.5 mm aux in optical audio input TV arc and USB MP3 की भी connectivity मिलेगी इसकी sound quality काफी अच्छी है जैसा के इसमें हमें 160 watts के output मिलती है जो की बिल्कुल कमाल की है अब बात करते हैं soundbar number 2 की जो की है blow pocket की तरफ से SBW50 इसमें हमें 120 watts के output देखने को मिलती है और इसका price है 7,000 रुपीज इसके साथ हमें एक woofer एक remote भी मिलेगा connectivity में इसमें भी सभी options मिलेगे power pack combination है जो की है boat की तरफ से इसका model number आप screen पर देख सकते हैं इसकी price है 8,000 रुपीज और इसमें हमें 120 watts की output देखने को मिलेगी और इसमें हमें एक subwoofer भी दिया गया है बात कीजाए इसके design को लेकर तो इसका design बहुत ही जादा sleek and premium finish के साथ दिया गया है इसमें भी हमें सबी connectivity options देखने को मिलेंगे जैसा के USB, Optic, Aux, Remote, Bluetooth, HDMI Arc, etc और तो और इसकी base quality भी बाकी सबी soundbars के comparative सबसे अच्छी रहेगी इन सबी soundbar options में से अगर आपको कोई एक choose करनी है तो मेरे coding आपको boat की soundbar के साथ जाना चाहिए That's it for today guys आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही वीडियो के बारे में आप अपने वीचार हमें comment section में जरूर बताएं Thanks for watching the video and don't forget to subscribe our channel